तो प्रीवियस लेक्चर को ही हम यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे। तो सैंपल एंड होल्ड सर्किट कैसे वर्क करता है इसको थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर सैंपल एंड होल्ड सर्किट में मैंने दिया हुआ है एक यहाँ पर जो है बेसिकली यहाँ पर मोसफेट स्विच होता है, ठीक है। तो उस स्विच को कंट्रोल करने का काम है कंट्रोल लॉजिक का। तो वो बेसिकली है कि कितने सैंपल आपको जनरेट करने हैं। तो जैसे नाइक्वेस्ट रेट है, क्योंकि बाद में जो डी टू ए कन्वर्टर का काम है वो क्या है, उसको वापस जो सिग्नल हमारा डिजिटल जो डिजिटाइज होकर सिग्नल आएगा उसको वापस एनालॉग में कन्वर्ट करने के लिए जो सैंपल हैं उनको वो पिक करता है और उससे फिर वो जो सैंपल हैं उनको वापस इंटरपोलेट करके, है ना, इस तरह प्रोसेस करके और वो रिक्रिएट करता है एनालॉग सिग्नल को। तो मिनिमम जो है इसमें एक नाइक्वेस्ट रेट है सैंपल एंड होल्ड में, जो सैम्पलिंग की फ्रिक्वेंसी क्या होनी चाहिए कि जो आपका सिग्नल है वो वापस रिकंस्ट्रक्ट हो जाए। तो जो फ्रिक्वेंसी इनपुट सिग्नल की है, है ना, उससे डबल तो होनी होनी चाहिए, उससे भी ज़्यादा अगर है, ठीक है, सैम्पलिंग फ्रिक्वेंसी जो सैम्पलिंग करने वाली है। तो सैम्पलिंग फ्रिक्वेंसी का मतलब है ये ऑन ऑफ जो कर रहा है, तो जो इसकी फ्रिक्वेंसी है ऑन ऑफ करने की, वो फ्रिक्वेंसी सैम्पलिंग फ्रिक्वेंसी जो इनपुट सिग्नल है उससे टू टाइम्स ग्रेटर है, टू और मोर टाइम्स ग्रेटर होनी चाहिए, ठीक है। तो टू टाइम्स ग्रेटर में भी जो सिग्नल है वो एक्यूरेट रिकंस्ट्रक्ट नहीं होता है, तो ज़्यादा हो, जितना ज़्यादा हो उतना ज़्यादा बेटर है, ठीक है। तो इनपुट सिग्नल में भी ऐसा हो सकता है कि एक से ज़्यादा वेवफॉर्म हो, तो जो भी मैक्सिमम कंपोनेंट है इनपुट सिग्नल का उससे टू टाइम्स, है ना, टू और मोर टाइम्स ग्रेटर होनी चाहिए जो सैम्पलिंग फ्रिक्वेंसी है, यानी इसको ऑन ऑफ ऑन ऑफ करने की। तो सपोज करो यहाँ पर एक कैपेसिटर दिया हुआ है, तो कैपेसिटर का काम है होल्ड करना, तो यहाँ पर इसका काम है सैंपल बनाना और इसका काम है कैपेसिटर का उन सैंपल को होल्ड रखना, ठीक है। तो होल्ड रखता है वो, और उसके बाद फिर जो बनेगा उसको वो एनालॉग से डिजिटल में कन्वर्ट कर देते हैं। तो पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर एक वेवफॉर्म है, है ना, ये सपोज करो इनपुट पे हमारी वेवफॉर्म आई हुई है जो हम यहाँ पर मेजर करना है इसके बारे में कुछ। तो यहाँ पर इसकी सैम्पलिंग कर देता हूँ। तो सैम्पलिंग के लिए मैं ये क्या एक स्ट्रेट लाइन है ना, तो इस तरह का एक टाइम पीरियड से मैं सैंपल बना रहा हूँ। तो यहाँ पर ये सैंपल है, तो सैम्पलिंग फ्रीक्वेंसी ज़्यादा भी हो सकती है, है ना, और कम भी हो सकती है, पर इतनी भी कम नहीं होगी कि टू टाइम्स है। मतलब ये तो अगर एक बार उसको सेट कर दिया तो कांस्टेंट रहेगी, पर ऐसा नहीं है कि वो जो मैंने नाइक्वेस्ट रेट बताया है उससे कम फ्रिक्वेंसी नहीं होनी चाहिए सैम्पलिंग वाली, है ना। तो उससे ज़्यादा हो तो उतना ही बेटर है, पर बस ये है कि जो मेमोरी का साइज़ है, जो जो डिजिटल जो हमारा कन्वर्ट होगा, है ना, उसका साइज़ बढ़ जाएगा, तो मेमोरी ज़्यादा लेगा, तो इस तरह का। तो यहाँ पर ये सैंपल कर दिया है। सैंपल करने के बाद क्या है, ये तो हो गया सैम्पलिंग। तो कहने का मतलब है जो सिग्नल है उसको सैंपल लिया, तो इन इन पॉइंट पे सिग्नल की इन्फॉर्मेशन ले ली, ठीक है। तो ये वाले जो पॉइंट हैं जिसको मैं डार्क कर रहा हूँ, डॉट बना रहा हूँ, इन इन पॉइंट पे ही हमें एनालॉग सिग्नल की इन्फॉर्मेशन आएगी, ठीक है। तो अब जैसे ये पॉइंट है और ये पॉइंट है, है ना, इन दोनों के बीच की जो इन्फॉर्मेशन है वो जब इसको सैम्पलिंग करते हैं तो वो गायब हो जाती है। तो अब जैसे कि मैं इसको यहाँ पर गायब कर देता हूँ, तो इस तरह का अब हमारा सिग्नल बनेगा। सैंपल, सैम्पलिंग के बाद इस तरह का सिग्नल आएगा, ठीक है। फिर उसके बाद अब होल्ड के बाद क्या सिग्नल आएगा। अब सैम्पलिंग में ये हो गया डिस्क्रीट, तो डिस्क्रीट हो गया दोनों से, तो एम्पलीट्यूड के रेस्पेक्ट में भी और टाइम के रेस्पेक्ट में भी। तो अगर यहाँ से यहाँ तक की बात करूँ तो यहाँ से यहाँ तक जो हमारी इन्फॉर्मेशन है वो है जीरो, एम्पलीट्यूड की हम ये कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देगा, ठीक है। तो हो सकता है जो हमारा, जो मैंने इनपुट पे जो यहाँ पर लिया था, ये वाला डेटा था हमारा, हाँ, तो ये वाली जो हमारी लाइन थी, अब सपोज करो इसमें कहीं ग्लिचेस वगैरह कुछ आ गई, ग्लिचेस का मतलब है इस तरह की कोई स्पाइक आ गई, रुको, हाँ, तो यहाँ पर सपोज करो यहाँ पर कोई स्पाइक इस तरह की कुछ है, ठीक है, या इस तरह का कुछ है, तो सैंपल उससे पहले ले लिया और उसके बाद ले लिया, तो वो स्पाइक की इन्फॉर्मेशन कुछ नहीं आएगी, ठीक है। तो एक तरह से ये गलत भी है, है ना। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए फ्रिक्वेंसी रेट जो नाइक्वेस्ट जो सैम्पलिंग फ्रिक्वेंसी है वो आपको और ज़्यादा इंक्रीज़ करनी पड़ेगी। तो उससे ज़्यादा और इंक्रीज़ करोगे तो जो हमारा जो डिजिटल में जो डेटा आएगा वो और ज़्यादा आएगा। वो ऐसा ही है जैसे कि कैमरा है, उस कितने जितना ज़्यादा मेगापिक्सल का है, ट्रू मेगापिक्सल की बात कर रहा हूँ, तो जितने ज़्यादा मेगापिक्सल का है उतना ही जो पिक्चर का साइज़ है वो इंक्रीज़ हो जाता है। पर इंफॉर्मेशन आती है तो उससे जो हमारी पिक्चर जो रिक्रिएट होती है, है ना, तो उसको आप बहुत ज़्यादा जूम कर सकते हो, उसकी क्लैरिटी बहुत अच्छी होती है, ठीक है। तो ऐसे ही सेम यहाँ पर भी कॉन्सेप्ट है। तो कहने का मतलब है जब एनालॉग से डिजिटल में कन्वर्ट करते हैं तो कुछ पोर्शन इन्फॉर्मेशन का वो गायब हो जाता है, ठीक है जी। तो इस तरह का, तो अगर मुझे ये इसकी भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मुझे क्या करना पड़ेगा, जो स्पाइक आई है उसकी फ्रिक्वेंसी, जो भी उसकी फ्रिक्वेंसी है उस फ्रिक्वेंसी से मुझे सैम्पलिंग करानी पड़ेगी फिर, है ना। और ये फिर डेटा बहुत बढ़ जाएगा मेमोरी का और उसमें तरह का गड़बड़ हो जाती है। तो ठीक है, इसको मैं अब हटा देता हूँ, तो मैं सैम्पलिंग ही रहने देता हूँ। तो अब ये मेरा डिस्क्रीट फॉर्म में डेटा आ गया, ठीक है, सैम्पलिंग के बाद। अब कैपेसिटर का काम यहाँ से शुरू होता है। तो कैपेसिटर क्या करता है, जब भी कोई छोटा सिग्नल आएगा उसको वो होल्ड रखता है, तो होल्ड रख के मिला देगा इस तरह का, ये इस तरह हो गया, ये इस तरह है, ये इस तरह का हो गया, ये इस तरह रहेगा, ठीक है। फिर ये होल्ड हो गया, यहाँ तक आएगा, ये होल्ड, ये वाला फिर होल्ड होगा, इधर आएगा, तो ये इस तरह का सिग्नल बनेगा, ठीक है ना। तो इस तरह का ये सिग्नल बन गया। तो अब ये जो है ये सिग्नल है हमारा टाइम के रेस्पेक्ट में तो कंटिन्यूस है, पर अभी जो एम्पलीट्यूड के रेस्पेक्ट में ये डिस्क्रीट है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, कैपेसिटर के बाद यह सिग्नल आ गया। अब यहाँ पर जो लेवल बने हैं इन लेवल की वैल्यू को डिफाइन करेगा एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर। अब इसको कैसे करते हैं ये देख लो। तो सपोज करो यहाँ पर कितने लेवल बन रहे हैं, तो एक तो ग्राउंड लेवल है जीरो, फिर एक one two three four five, तो फाइव लेवल बन रहे हैं। तो फाइव लेवल को आपको अगर डिजिटली मार्क करना है तो तीन डिजिट की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर ये सबसे जो जीरो जीरो वाला है, जो जीरो है, जीरो वोल्ट वाला, उसको तो जीरो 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 ले लिया। इससे जो ऊपर वाला आया इसको जीरो जीरो वन से इंडिकेट कर दिया, इससे ऊपर वाला जीरो वन जीरो से कर दिया, इससे ऊपर वाला जीरो वन वन से, इससे ऊपर वाला वन जीरो जीरो, ठीक है, और ऊपर वाला वन जीरो वन से। इस तरह हमने इसको बना दिया। तो one two three four five six, तो सिक्स लेवल हो गए। तो सिक्स लेवल में ये हमारा डेटा आया। तो इससे फिर ये नीचे गए तो ये फिर वापस वन जीरो जीरो हो जाएगा। यहाँ पर आए ये फिर वापस हमारा जीरो वन वन, ठीक है। अब इसको और अच्छा करना चाहते हो तो फ्रिक्वेंसी और बढ़ा दो, और ज़्यादा लेवल आएंगे, ठीक है। तो उससे ज़्यादा और आपको बिट की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। जितनी ज़्यादा आप सैंपल लोगे तो जितने ज़्यादा इस तरह के सैंपल आएंगे उतनी ज़्यादा हमारी बिट बढ़ती चली जाएंगी। तो इस तरह का है। तो हमने यहाँ पर सिक्स लेवल बनाए, ठीक है। और सिक्स के लेवल की जगह अगर मैं यहाँ बनाना चाह रहा हूँ नाइन लेवल, है ना, तो मुझे चार बिट ज़रूरत पड़ेगी, है ना। इस तरह अगर फिफ्टीन लेवल ले रहा हूँ या सिक्सटीन लेवल ले रहा हूँ तो मुझे ज़रूरत पड़ेगी फाइव बिट की। तो इस तरह का। तो ये हो गया सैंपल एंड होल्ड का काम। और उसके बाद एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर क्या करता है, उसके यहाँ पर इनको क्वांटाइज कर देता है, वैल्यू को मार्क कर देता है डिजिटली, ठीक है। और वो जब मार्क करता है उसके बाद ये सारी जो वैल्यू हैं ये टाइम के रिस्पेक्ट में ही वो मेमोरी में सेव होते चली जाती हैं। तो जैसे जैसे स्टेप बनाए हैं, इस स्टेप का एक मेमोरी में सेव होगा, उसके बाद नेक्स्ट लोकेशन में ये सेव होगा, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, इस तरह का। और जब रीड आउट भी करते हैं तो रीड आउट भी ऐसे ही करते हैं। तो सबसे पहले ये वाली वैल्यू आएगी, फिर उसके बाद ये वैल्यू आएगी, उसके बाद ये वैल्यू आएगी, उसके बाद ये वैल्यू आएगी, और वो एनालॉग में कन्वर्ट होती हुई कैथोड ट्यूब पे आती रहेंगी। तो इस तरह का ये प्रोसेस चल रहा है, ठीक है जी। तो ये तो हो गया सैंपल एंड होल्ड सर्किट का काम। अब आते हैं नीचे, यहाँ पर है अब जैसे इंटरपोलेशन वाला है, जैसे कि मैंने इस वाले सर्किट की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर वेवफॉर्म कंस्ट्रक्शन में। तो वेवफॉर्म कंस्ट्रक्शन में क्या है, वही जो सैंपल हमने लिए तो वही सैंपल है, ये जीरो जीरो वन क्या है, पॉइंट है, ठीक है, ये सब सैंपल है। तो हमें वापस अब उस सिग्नल को क्या करना है, रिकंस्ट्रक्ट करना है। तो रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए दो तरह की इंटरपोलेशन वाली यहाँ पर यूज़ की जाती हैं। एक तो साइन वेव है तो वो रिप्रोड्यूस करती है, तो ये क्या है, ये डॉट है, ये वही डॉट है जो हमने सैम्पलिंग वाले पॉइंट है। तो जहाँ जहाँ सैम्पलिंग की थी, एक सैम्पलिंग का ये पॉइंट है, एक तो ये वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है। पर जब साइन इंटरपोलेशन यूज़ करते हैं तो वो दो पॉइंट को मिलाता है तो कर्व की फॉर्म में मिलाता है, ठीक है, कर्व या इरेगुलर रहेगा। फिर एक और है वो लीनियर इंटरपोलेशन है। लीनियर इंटरपोलेशन में जब दो पॉइंट को मिलाएगा, है ना, तो वो लाइन की फॉर्म में मिलाएगा, इस तरह का। तो दोनों से साइन वेव इन्होंने बनाई है तो अच्छी आ रही है, जो साइन वेव आ रही है तो इससे अच्छी आ रही है, है ना। जो साइन वाला है, sine x divide by x interpolation वाला जो है, तो इससे वेव फॉर्म अच्छी आ रही है, है ना। अगर हम सपोज करो ट्रायंगुलर वेव बना रहे हैं तो फिर उसमें जो साइन इंटरपोलेशन है उसको यूज़ नहीं करेंगे, उसके लिए फिर लीनियर इंटरपोलेशन है। स्क्वायर वेव बनानी है तब भी लीनियर इंटरपोलेशन है, है ना। तो इस तरह का। तो डिपेंड करता है आपका जो आउटपुट आ रहा है वो किस तरह का आ रहा है, ठीक है जी। उसके बाद अब आते हैं किस तरह वो जो मैथमेटिकली ऑपरेशन परफॉर्म करता है DSO. तो उसमें कैसे मैंने बताया कि कंट्रोल लॉजिक एक तरह से डीएसपी डिजिटल सिग्नल प्रोसेसर है, तो वो वेवफॉर्म दो चैनल को वेवफॉर्म आ रही है कोई, है ना, तो दोनों को वेवफॉर्म को ऐड करा देगा, सब्ट्रैक्ट करा देगा, ठीक है, उनके बाद मल्टीप्लिकेशन करा सकता है, उनका डिवीजन करा सकता है। तो यहाँ पर भी ये शो किया है कि चैनल वन का डिस्प्ले इस तरह का है, ठीक है, और उसके बाद जो चैनल टू का डिस्प्ले है ये है। तो ये साइन वेव है, ये यहाँ पर स्क्वायर वेव है। अब दोनों को ऐड करा दिया, तो ऐड मोड में जब ऐड कराएंगे इन दोनों को तो वेव फॉर्म कुछ इस तरह की बन के आएगी, ठीक है, तो इस तरह का है। अब आगे चलते हैं, यहाँ पर ये दिखाया है कि ये अनट्रिगर्ड वाला है कि आपने वर्टिकल मतलब ट्रिगर कुछ नहीं दिया है या ट्रिगर गलत दिया है, तो उस केस में जो वेवफॉर्म दिखाई देगी वो इस तरह की है, ये सिंगल ही साइन वेव, ठीक है, पर जो जो उसकी जो ट्रिगरिंग हुई है वो फास्ट ट्रिगरिंग हुई है या हुई ही नहीं है। तो इस तरह ये हमें एक डायनामिक इस तरह के रिपीटेटिव वेवफॉर्म दिखाई देगी। तो ट्रिगरिंग अगर एक्यूरेट ट्रिगरिंग ना हो, है ना, सिंक्रोनाइज ना हो ट्रिगरिंग, तो जो हमारा यहाँ पर डिस्प्ले होगा वो इस तरह का डिस्प्ले होगा। तो अगर सी आर ओ पे अगर आपने काम किया है तो जब ट्रिगरिंग का जो वो जो लेवल है अगर उसको सही से सेट नहीं करते हैं तो इस तरह की वेवफॉर्म हमें सी आर ओ पे भी दिखाई देती है, है ना। तो DSO पे भी ऐसा ही है। तो फिर उसके लिए क्या करना पड़ता है, ट्रिगरिंग को हमें जो ट्रिगरिंग वाली नोब है उसको इंक्रीज या डिक्रीज करना पड़ता है, तो उससे फिर वो क्लियर आनी शुरू हो जाती है। तो इस तरह का, तो कई तरह की ट्रिगरिंग है। ट्रिगरिंग बेसिकली के कंट्रोल है, उसको डिस्प्ले कराना है, किस तरह से डिस्प्ले कराना है, है ना, तो वो ट्रिगरिंग वाली पूरी है। तो एक लिंक है उसका ट्रिगर वगैरह इन सब का बताने वाला, मैं उसको एक बार आपको शेयर कर दूंगा अपने कमेंट बॉक्स में, लेक्चर के कमेंट बॉक्स में उसको शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो एक बार उसमें और अगर ज़्यादा पढ़ने का इच्छुक हो तो उसमें जाके आप उसको पढ़ सकते हैं, ठीक है जी। अब आते हैं यहाँ पर, the maximum frequency of the signal which is measured by the digital oscilloscope depend on the two factor. तो जो मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी है, किस जो हम इनपुट पे जो सिग्नल दे रहे हैं उसकी मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी क्या है, क्या होनी चाहिए वो पार्टिकुलर DSO के हिसाब से, तो वो दो चीज़ से सेट होता है। एक तो है सैम्पलिंग रेट, एक है नेचर ऑफ कन्वर्टर, ठीक है। तो सैम्पलिंग रेट जो है उसकी मैक्सिमम सैम्पलिंग रेट कितना है, ठीक है, तो उससे और फिर आपको जो कंस्ट्रक्ट होकर जो सिग्नल आएगा उसकी आपको क्लियरिटी कितनी अच्छी चाहिए, तो वो एक तो वो फैक्टर हो गया। एक है nature of converter. Nature of converter में मतलब है जो डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर है, तो यहाँ पर है analogue to digital converter sampling rate वाला, है ना, वो ये काम कर रहा है। नेचर ऑफ कन्वर्टर में है डिजिटल टू एनालॉग और एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर, दोनों है। तो वो कितना टाइम ले रहे हैं, है ना, तो किस उससे काम कर रहे हैं, जो उनका एक तरह से बैंडविड्थ है या एक तरह से बिट फ्लो है, वो किस तरह से काम कर रहे हैं, तो उन दोनों को मिला के ही कितनी मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी हम इनपुट पे दे सकते हैं वो डिसाइड होता है डिवाइस का। अब आते हैं इसके मोड पे। तो Digital Storage जो ऑसिलोस्कोप है उसके तीन मोड हैं। एक तो है रोल मोड। तो रोल मोड में कोई ट्रिगरिंग नहीं करते हैं, अगर ट्रिगरिंग करेंगे तो एक्सटर्नल ट्रिगरिंग करते हैं। बेसिकली ये जो मोड यूज़ होता है ये जो फास्ट वेरिंग जो हमारे सिग्नल है जो बहुत जल्दी जल्दी चेंज हो रहे हैं, तो रेंज जल्दी जल्दी चेंज होने का मतलब है कि जो हमारी DSO की जो रेंज है उससे भी बाहर गए हैं, ठीक है। तो उसमें रोल मॉडल होता है, तो रोल मॉडल में उसको छोड़ देते हैं और वहाँ पर डिस्प्ले होता रहता है, ठीक है। तो उसमें एक्सटर्नल ट्रिगरिंग वाला दिया है ऑप्शन, तो वहाँ से आप अगर उसको डिस्प्ले कराना है तो वो करा सकते हो। हाँ, पर एक और चीज़ है कि रोल मोड को और जो भी सिग्नल आएगा उसको आप सेव करा सकते हो, और सेव करा के फिर स्लो मोड में देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर है दूसरा वाला store mode and refresh mode. तो स्टोर मोड में क्या है, स्टोर मोड में पूरी मेमोरी, डेडिकेटेड मेमोरी है कि आप चाहते हो कि आपका जो सिग्नल है, जैसे कि स्टोर मोड हो गया और होल्ड एंड सेव मोड हो गया, तो ये दोनों डिस्कस करने हैं। तो मैं एक ब्लॉक डायग्राम पे चला जाता हूँ, यहाँ पर आ गए ब्लॉक डायग्राम पे। तो सबसे पहले आते हैं स्टोर एंड रिफ्रेश मोड पे। तो स्टोर एंड रिफ्रेश मोड पे क्या है, हम चाह रहे हैं कि हम आ, हमारे पास कोई सिस्टम है और हम उसकी कोई रिसर्च में लगे हुए हैं, तो हम ये चाह रहे हैं कि हमने कोई सर्किट बनाया, वो सर्किट बना के हम उसका इनपुट हमने उसको दिया, तो हम उसका आउटपुट वेरीफाई करना चाह रहे हैं। तो हमने जो आउटपुट आया तो उसको हमने DSO पे देखा, तो अब हमें वो आउटपुट हमें थोड़ा और इम्प्रूव करना है उसमें, ठीक है। तो अब इम्प्रूव करने के लिए क्या करेंगे, उसको अब वो कैसे इम्प्रूव हुआ कैसे पता लगेगा, क्या चेंज करके, तो उसको हमें सेव करना पड़ेगा। तो सेव करते हैं हम इस वाले स्टोर या रिफ्रेश मोड में। तो उसमें एक डेडिकेटेड मेमोरी है, आप उस आउटपुट को कितने भी ड्यूरेशन के लिए, तो इसको बोलते हैं इनफाइनाइट स्टोरेज टाइम है इसका। तो इनफाइनाइट स्टोरेज टाइम का मतलब ये है कि आप जितनी ज़्यादा मेमोरी इसमें लगाओगे उतना ज़्यादा सेव होगा, ठीक है। तो एक हर DSO की एक लिमिट है भाई, इससे ज़्यादा इतने जीबी से ज़्यादा की मेमोरी नहीं है, तो आप उसमें अगर फैसिलिटी दी है तो उससे ज़्यादा मेमोरी लगा सकते हो। तो कितना भी पोर्शन आप मेमोरी में सेव करा सकते हो, तो ये उसको पूरा का पूरा स्टोर कर लेगा, ठीक है। तो उसमें एक राइट साइकिल है, ठीक है। और जब तक वो मेमोरी ख़त्म नहीं होगी या आप उसमें ट्रिगर नहीं करोगे, तो ट्रिगर करने का मतलब है अब आप उसको उस मोड में लेना चाह रहे हो, स्टोर या रिफ्रेश मोड में, तो आप क्या करोगे, उसको आप उस मोड को सेलेक्ट करोगे। तो जब मोड को सेलेक्ट करोगे तो वो ट्रिगर हो जाएगी ये पल्स, है ना, रीड वाली पल्स, सॉरी राइट वाली पल्स, मेमोरी राइट वाली पल्स ट्रिगर हो जाएगी और जितना भी वो डेटा है वो पूरा का पूरा सेव होगा, ठीक है। जब तक सेव होगा जब तक आप उसको वहाँ से बाहर नहीं निकल रहे, तो आपको दोबारा ट्रिगरिंग करनी पड़ेगी, तो वो होगी आपकी उसको राइट ट्रिगरिंग, ठीक है। तो राइट ट्रिगरिंग जब उसको करो, सॉरी री ट्रिगरिंग या राइट वाले जो उसको कंप्लीट होने का वो इंटरनल ट्रिगरिंग करेगा। तो उसको आप रोकना चाह रहे हैं तो उसके लिए आप जो रीड वाली ट्रिगरिंग है उसको दोबारा कर दोगे या उस पर उसको ऑफ कर दोगे, ठीक है। तो जब उसको ऑफ करोगे तो वापस वो लिखना बंद कर देगा सर्किटरी में, ठीक है, यानी जो मेमोरी में जो उसको राइट कर रहा है वो बंद हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद चाह रहे हो आप उसको डिस्प्ले कराना, तो उसमें फिर आप ट्रिगर करोगे मेमोरी को रीड वाला, तो मेमोरी को जब रीड करोगे तो वो आउटपुट में यहाँ पर डिस्प्ले होने लगेगी। तो जो सिग्नल जो उसने सेव किया है उसी के हिसाब से जो ट्रिगरिंग है वो भी उसने सेव किया साथ साथ, तो दोनों सिग्नल इधर से भी और हॉरिजॉन्टल वाली स्वीप के लिए और वर्टिकल स्वीप के लिए दोनों सिग्नल आएंगे और यहाँ पर वो डिस्प्ले हो जाएगा।
ठीक है, तो आपने वो सेव करा दिया, ठीक है जी, एक तो काम ये हो गया। अब दूसरा काम है, आपने अपना सर्किट में कुछ चेंज किया और उसके बाद आपने इनपुट पे दिया। तो अब यहाँ पर दोनों चीज़ें, तो दो वेव फॉर्म, अगर ये डुअल ट्रेस है तो दोनों, तो जो पहला प्रीवियस जो आउटपुट था वो भी इस पे स्क्रीन पे डिस्प्ले होगा, और जो अब जो तुम्हारा प्रेजेंट इनपुट है, है ना, प्रीवियस, प्रीवियस आउटपुट जो सेव किया हुआ था, है ना, प्रीवियस इनपुट जो प्रीवियस आउटपुट, अब जो प्रेजेंट आउटपुट है वो अब इसके इनपुट पे दिया, तो प्रेजेंट आउटपुट और प्रीवियस आउटपुट वो दोनों यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएंगे, और उसमें आप इजीली कंपेयर कर सकते हो कि हमारी वेवफॉर्म में क्या चेंज आया है, कितना इंप्रूव हुआ है या इंप्रूव हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है, या फिर कुछ और करना है, तो इस तरह का। फिर उसके बाद आता है स्टोर एंड होल्ड मोड। तो स्टोर एंड होल्ड मोड में क्या है, ये कंटिन्यूसली एक मेमोरी का कुछ पोर्शन है, जो, जो भी सिग्नल आएगा उसको मेमोरी में वो स्टोर करता रहता है। जैसे मैंने डिस्कस किया फीफो वाला केस है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है, तो वो मेमोरी में स्टोर करता रहता है एक सर्टेन पीरियड की वेवफॉर्म को, ठीक है, तो सर्टेन टाइम के लिए। तो जब भी आप उसको सेव या उसको आप होल्ड करना चाहते हो तो आप जब भी उसको क्लिक करोगे तो वो जो भी उसमें मेमोरी में जो सेव है वो वहाँ पर वो सारा का सारा उसमें वो स्टोर हो जाएगा, ठीक है, इस तरह का। तो वो छोटे पीरियड के लिए है सेव एंड होल्ड वाला, और जो वाला जो स्टोर एंड रिफ्रेश मोड वाला है वो लॉन्ग पीरियड के लिए है, ठीक है। तो इस तरह से भी उसको आप बना सकते हो। तो लॉन्ग पीरियड का यूज़ है उसको मैंने बता दिया। ऐसे ही स्टोर ये वाला जो होल्ड वाला जो है इसका यूज़ है ये छोटे पीरियड के लिए है, ठीक है। तो आप चाह रहे हो पूरी एनालिसिस ना करके आप छोटी सी एनालिसिस करना चाह रहे हो, या सर्किट आपका सिंपल है, तो उस केस में आप ये तीसरे वाले मोड पे काम करोगे, ठीक है जी। तो ये वाला हो गया ये सब, तो होल्ड एंड सेव मोड तीसरा वाला, तो ये शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए स्टोर करता है, और वैसे ये कंटिन्यूसली ही स्टोर करता रहता है अपने टाइम के लिए। बस जब आप भी इसको ट्रिगर करोगे तो वो क्या करेगा, उसको पूरे को होल्ड कर लेगा, ठीक है, जो मेमोरी में रखा है, ठीक। और उसके बाद आप उसको कैसे यूज़ करना चाहते हैं, किसी का कंपैरिजन में करना चाहते हैं या किसी वेवफॉर्म दूसरी वेवफॉर्म के साथ कंपेयर करना चाहते हैं, तो वो सब काम में आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ज़्यादा टाइम के लिए है, ये पूरे आपके सिस्टम की आपने कुछ भी चेंज किया वो सबके वो यहाँ पर ये क्या करता रहेगा, उसको स्टोर करता रहेगा डेटा को, जो भी आपका आउटपुट का रेस्पॉन्स आ रहा है उसको सबको ये रिकॉर्ड करता रहेगा बेसिकली, ठीक है, इस तरह का। तो नेक्स्ट लेक्चर में एडवांटेज डिसएडवांटेज और थोड़ा सा इसके और बारे में जानेंगे। चलिए इसको यहीं रोकते हैं।